हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ ढोकला, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे घर पे आसानी से बना सकते हैं बाज़ार के तरह। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। इसके लिए हमें पहले बेसन को लेना है। ये दो कटोरी बेसन मैं ले रही हूँ। इसमें दही एक कटोरी, दो चम्मच चीनी, एक चम, छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक, दो चम्मच रिफाइंड तेल। इसे हमें अच्छे से हल्का पानी देकर घोल तैयार कर लेना है। इस तरीके से अच्छे से हमें मिलाकर इस तरीके से मैं घोल तैयार कर ली। घोल को ज़्यादा पतला नहीं करना है। ये नींबू का रस मैं डाल दे रही हूँ। इसे अच्छे से मिला लेना है। और ये बेकिंग पाउडर डाल दूँगी मैं एक छोटा चम्मच। इसके जगह आप इनो भी डाल सकते हैं। और ये बेकिंग सोडा एक चुटकी। सभी को अच्छे से हमें इस तरीके से मिला लेना है एक साइड में। और ये मैं इडली वाले सांचे में इस तरीके से तेल डालकर, रिफाइंड तेल जो बैटर बना के रखी थी उसे मैं डाल दूँगी। इस तरीके से हमें डाल देना है। और ये पानी में गर्म करके रखी थी, इसमें डाल दी। इसे मैं पंद्रह मिनट के लिए पकने दूँगी। पंद्रह मिनट हो गया है, ढोकला बनकर इस तरीके से तैयार हो गया है। ये छौंक के लिए मैं नमक, चीनी, राई, कड़ी पत्ता, हरा मिर्च और ये नींबू ली हूँ। कढ़ाई को गर्म कर लेना है और हल्का सा रिफाइंड तेल में डालकर राई को डाल देना है। और ये हरे मिर्च को बीच से फाड़ा करके और ये कड़ी पत्ते को डाल दी मैं। ऐसे तड़क जाने देना है और पानी को एक छोटा गिलास से डाल दी और ये चीनी और ये नमक। इसे मैं उबाल आने दूँगी। उबाल आ गया है, गैस फ्लेम बंद करके मैं नींबू के रस को डाल दूँगी। इस तरीके से हमें डालकर मिला देना है। और ये जो मैं ढोकला बनाकर रखी थी उसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। इस तरीके से बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। आप लोग भी इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करें और हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैं सभी ढोकले को प्लेट में निकाल ली हूँ और इसमें जो पानी बना कर रखी थी मैं मीठा, उसे मैं डाल दे रही हूँ।
आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। बहुत ही यम्मी बनकर तैयार हुआ है ढोकला, सॉफ्ट भी बना है।